बहुत शुक्रिया हमारे इस मंच पर तश्रीफ फर्मा मुंबई कॉंग्रेस कमेटी के पूर्व अध्यक्ष बहुत ही जबरदस्त बॉंबे के महाराश्ट्रा के लीडर जो विधायक रहे जब अध्यक्ष रहे तो भाजपा और आरसेस की आँख में नाँख में दम करके रखा था हमारे भीच में भाई जकताब हमारे बीच में तालियों सुनता स्वागत करें हमारे बहुत ही मलक पेट के बड़े शांगार हमारे केंडिडेट जिने राहुल गांदी जी ने खरगे जी ने कॉंग्रेस प हमारे डिस्टिक के प्रेजिडेंट वाई समीर वलेजुला साहब और हमारे बहुत ही इजद माप जिनको हम सुनते हैं और सुनना चाहते भी हैं मुश्टाग मलक साहब स्टेज पर तश्रीफ फर्मा मैं माजलत चाहरा हूँ क्योंकि वक्त और भी लोगों को बोलना है हमें भाई जक्ताब साहब को भी सुनना है मुश्टाग मलक साहब को भी सुनना है तो वक्त का मैं मलच पे उपस्तित सभी हमारे इजददार यहां के कॉंग्रेस पार्टी क मेंबरान मेरे सामने तश्रीफ फर्मा इस इलाखे के मेरे सभी बज़र्ग मेरे सभी जवान भाई और मेरी मा बहनों को मेरा अस्सलाम वालेकुम नमश्कार देखिए मैं दूसरी बार इस जगा पर खड़े होके अपनी तखरीर दे रहा हूँ अभी हमारे अश्वाग कि उन्होंने कहा 30 नवंबर उन्होंने कहा दिसंबर तो यह जो दिसंबर कह रहे हैं यह गलत नहीं कह रहे हैं इन्हें याद है 3 नवंबर क्योंकि 3 नवंबर को मलक पेट कॉंग्रेस जीतेगी वो 3 दिसंबर याद है क्योंकि 3 दिसंबर को यहां से कॉंग्रेस पार्टी ज जीतेंगे यह याद है हम मुसलसल यहाँ पर तखरीरे कर रहें अलग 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 लाखों के अंदर घूम रहें मुझसे पहले रटी साहब ने और सब लोगों ने अपनी बाते रखी कॉंग्रेस पार्टी की छह जो गैरंटी हैं वो भी बताई लेकिन मैं खास तोर से आप ल अग्यान उसी ताखते जो इस देश को तोड़ने की ताखते जो भाई को भाई से अलग करने की ताखते जो वो सोच जोर्म थैस और भाजपा की सोच है वो सिर्फ उन तक नहीं हैं उन्हों ने अपने कुछ टिल्लू ढोलों रखे हैं अलग-अलग आखों के अंदर जैसे हैद़राबाद के अंदर उनके टिल्लू है जो धरус सलाम के अंदर बैटे हैं मैं यहांसे कहना चाहता हूँ UAC صاحب आपको आप दारुस सलाम में बैखकर या आप अपनी तकरीरों में जो बाते करते हैं अभी आपके भाई ने जो ड्रामा किया मंचपर पुलिस वाले के साथ या जो भी किया वो तो वो कहके निकल जाते हैं लेकिन मेरा एक जवान भाई जो कहीं यूपी में रहता है जो कहीं मुंबई में रहता है दिल्ली में है या बिहार में है जब वो आपकी बातों को सुनता है आपको देखता है और आपको कॉपी करने की कोशिश करता है तो उस बचारे को जीड हो जाती है शर्मानी चाहिए आपको मेरी माबेने आपर है मुझे पता है मेरी माबेनों के दिल की तकलीफ है ये बोलती होंगी अपने बच्चों को कि कुछ भी बनना लेकिन OEC जैसा मत बनना बिल्कुल मत बनना हमें OEC नहीं चाहिए हमें ऐसे लीडर चाहिए जो इस मुल्क की बात करें हमें ऐसे लीडर चाहिए जो गंगा जन्वी तहजीर की बात करें जो देश को जोडने की बात करें देश को तोडने की बात ना करें हमें लीडर कौन चाहिए हमें लीडर चाहिए जो इस देश को जोडने की बात करता है हमें लीडर चाहिए राहुल गांडी पूरे देश को कंड्या कुमारी से लेके कश्मीर तक एक शक्स पैदल चल रहा है पैदल चल के आपके दिलों को जोडने की कोशिश कर रहा है मुहपत की तुकान खोलने की कोशिश कर रहा है वो ये चाहते हैं कि इस देश के अंदर इस मुल्क के अंदर जो नफरत फैली है जो नफरत को बढ़ावा दिया गया है वो नफरत खतम करे वहां राहुल गांडी इस लड़ाई को लड़ रहे हैं और जो इस मंच पर और यहां पर राहुल गांडी को जो मानते हैं राहूल गांदी के पीछे चलते हैं हम भी वोई लडाई राहूल गांदी की तरह लड़ेंगे जो कि हमारा नेता कहता है कि कुछ भी करो पर दरो मत दरो मत हम नहीं डरते किसी से हम हग की लडाई लडने से नहीं डरते हम हग को बोलने से नहीं डरते जो हमारे हकूख हैं जो हमारे लोगों के हकूख है उनको बोलने से नहीं डरते चाहे हम पे बले ही केस हो जाएं लेकिन कभी कभी बुरामत मानिएगा मैं आपका अपना हो कि ये बात बोल रहा हूँ दिल्ली में भी ऐसा ही हुआ था तो कि मैं दिल्ली से आतों मैं हुआ इलेक्शन लड़ता हूं मेरी विदान सभाय मुस्कफबाद जहां पे दिल्ली में दंगा हुआ था मैं आपसे बड़ी जिल्मदारी के साथ कहना चाहता हूं आपको याद है ना C.A.N.R.C. याद है मेरी बच्चे वहाँ पर मेरे और आप के हकुक की रवाई लड़ने के लिए बैठे थे किसके लिए लड़ रहते हो मेरे और आप के लिए लेकिन दिल्ली में हमसे क्या गलती हुई हमने वहाँ भी एक ऐसे शक्स को बठा दिया जिसको आरेसेस चाहती थी कि यहाँ यह कॉंग्र जिर्वान को हाँ जिताया तो उसके बाद फिर तबलीगी जमाद के साथ क्या हुआ आपको पता है किस तरीके से तबलीगी जमाद को बदराम किया गया किस तरीके से मरकस को बदराम किया गया तब भी कॉंग्रेस खड़ी रही आपका ये भाई ख़़ा रा मैंने हाँ फिर कहा था हम पर केस लगे लेकिन हम डरे नहीं और फिर मरकज खुला आप सब की हमारी दौाओं की वज़ा से मैं सिर्फ आप से की कहना चाहता हूं कि हमें बाशवूर होकर दिमाग को खोल कर दिमाग की रोशनी में हमें फैसला लेना है मैं जानता हूं साथ जो सीटे हैं कई साल होके आपके जहनों को घुलाम बनाके दो लोग दारुस्सलाम में बैठ कर आप लोगों के उपर अपना राज खायं करते हैं और पुरे हिंदुस्तान में घूंके ये बताने की कोशिश करते हैं कि ये साथ सीटे चाये दुनिया इदर से उदर हो जाए हम नहीं आर सकते ले लेकिन मैं आज उनको इस सरजमीन से ये बात कहना चाहता हूँ अपने सभी भाई बेहनों की तरफ से कि आप दारुस्सलाम के लोगों असद उत्री नुएसी साहब अकबर उत्री नुएसी साहब समझ लीजे ये तै हो चुका है कि इस बार पतंग कटेगी इस बार पतंग कटेगी और क्यों कटेगी चोकि कॉंग्रेस का माझा बहुत बजबूत है कॉंग्रेस का माझा पतंग को इंशाल्ल Canvas कातेगा हम किसी के जात्ती खिलाफ नहीं है हमारी किसी से दुश्यमनी नहीं है लेकिन जो देश को बातने का काम RSS और भाजपा और नरेंदर मोधी कर रहे हैं वो ही देश को बातने का का मसद्दी रुएची और M.I.M. कर रही है वो इतने फर्क बाजी फेला रही है हम ऐसा नहीं होने देंगे मुझे पता है यह बाशचौर लोग है मैं बार बार कह रहा है हम दिल्ली में बैठकर यह देखते है कि यह वो दक्कन का इलाखा है यह वो हैदराबाद है यह वो दक्कन है जिस पर हिंदुस्तान निगाहें ठिका के देखता है जिसे हिंदुस्तान समझता है कि यहाँ बाशचौर लोग रहते है जो यहाँ से आवाज उठती है वो पूरे हिंदुस्तान के अंदर जाती है तो इस बार आपकी आवाज मजबूत उठनी चाहिए जोगी पूरे हिंदुस्तान की नजरे आप पर तक-तकी लगाते देख रही है और कॉंग्रेस की सरकाल जब यहां असी सीटों के साथ बनेगी तो यह पता होना चाहिए कि हैदराबाद में भी आनी चली है लगना चाहिए कि हैदरा हमें हमें पूरे तिलंगाना से सपोर्ट मिल रहा है सतर से असी सीटे आ रही है लेकिन हमें यह काफी नहीं है हमें हैदराबाद की ये सीटेट चाहिए जो कि कांग्रे साथ से महबत करती है और मुझे पता है आप भी कांग्रे से महबत करते है मैं ये बोल दा हुपिर मुझे एक चीज का बड़ा अफसोस है मैं जदा वक्त ने लूँँ है सर अगर आपकी इजाज़त हो दो मिट और बोल दूं मलक साब दो मिट अगर आप बोल दूं मुझे बढ़ा अफसोस है कि ये लोग मजभब को अपना एक तरीखे से अपना अपने हाथ को खेलने का मकसद बनाते हैं बढ़ा अफसोस हुआ मुझे इस बार जुमें की नमाज म मैं भी गया और मैंने सुना मजदों से एलान करा रहे हो आप कि हमारे हमकी ताहिक करो बहुत शर्म की बात है हमारी मजदे राज़नीती के लिए नहीं है हमारी मजदे कोई पॉलिटिक्स करने के लिए नहीं है शर्मानी चाहिए असदुदीन ओसी साथ अगर मेरी वाज तीकों हम बर्दाश नहीं करेंगे आप ऐसी हरकते मत कीजिए तो कि वो पाग भी नियाज वो परवर्दिगार एलम देख रहा है शैतान की लंबर उमर लंबी होती है दोरी भी लंबी होती है आपका घड़ा बर चुका है और वो जो नखाब आपके चेहरे पर था वो पूरी तरीके से आप बेनखाब हो चुके हो पूरे हिंदुस्तान को पता चल गया है कि आप गौन हो आप भाजपा के लिए आरसेस के लिए बीजेपी के लिए जो काम कर रहे हो यह आप किसी से छुपा नहीं है अकबर असदुदीन वैसी साब बोलते हैं तो आप देखिए तकब लिए तो हार गए वो तो हम नहीं गए अगर हम चले जाते तो क्या होता वाह इसे कहते हैं तकबर और मैं बता दूँ वह यह सब अल्लह को सब पसंद है लिकिन तकबर पसंद रही है समय लीजिया अल्ला को सब पसंद है तकवर पसंद नहीं है हमें लीडर कैसे चाहिए ये बैठे हैं हमारे सामने भाई जगताब बंबई के अंदर अपनी आवाज को बुलंद करके लाते हिंदू मुसल्मान सबके लिए हर चीज में हाजिर रहते हैं वैसे हमें लीडर चाहिए और आज आपके वीच में कॉंग्रेस पार्टी ने जो आपका कैंडिडेट में जाए वो ऐसा है जो हिंदू मुसलिम सिख इसाई सबके लिए काम करेंगे जो सबकी बात करेंगे मैं चाहता हूँ मेरे भाई शेख अकबर को देखिए सबकी आपकी मैनत है ये शेख अकबर का चुनाओ नहीं है ये मलक पेट के एक-एक बुजर्ग का चुनाओ है एक-एक जान का चुनाओ है एक-एक मेरी मादेहन का चुनाओ है एक-एक बच्चे का चुनाओ है और ये चुनाओ, शेख अक्पर नहीं जीतेगा, ये मलक पेट जीतेगा, मलक पेट का बेटा जीतेगा, समझ लीजे मेरी बात, एक ऐसा नुमाइंदा चुनेंगे आप, जो आपकी लडाई को विधान सभा से लेके सलग तक, पुरी मजभूती के साथ लड़ेगा, मैं कह रहा हूँ वहाँ से आवाजे आ रही हैं, कि हम तयार हो चुके हैं, 30 नमबर हमारे लिए अजादी का दिन है, और 3 दिसंबर को अजादी मिलेगी, अजादी मिलेगी या नी मिलेगी, शेख अक्पर को जिताओगे, हमारे लीडर हमारे बीच में हाथ खड़ा करके बता दो सब, शेख पर जीतेगा, पका, मैं जादा बात नहीं कहूंगा, मेरे कुछ साथी थे, वो कह रहे हैं, अली भाई, कल जो आपने शेर कहा था, वो एक बार और पढ़ दो, अगर इजादा दो, तो कह दू, पढ़ दू, सर यहां से, मैं यह कहना चाहता हूं, फिर बोल रहा हूं, दिल्ली में रहे थे, नरेंदर मोधी जी को, और, क्या आज राहूल गांदी जी ने एक और बात बोली है, मोधी जी के दो यार, उएसी और केसी आर, यह भी बोला है, तो, नरेंदर मोधी जी के जो दो यार है, उनको भी, और यहां से, आप सब की तरफ से, इस अजीम उशान सर्जमीन से, दारुस सलाम को, मैं यह कहना चाहता हूं, कि दरिया तेरी खैर नहीं, बूंदों ने बगावत कर ली है, बूंदों ने बगावत कर ली है, नादाना समझ, बुस्दिल इनको, लहरों ने बगावत कर ली है, हम परवाने हैं, माद समा, मरने का किसको खौब यहां, रेतलवार तुझे जुकना होगा, गर्तन में बगावत कर ली है, कर ली है ना बगावत, पक्का कर ली है, ये बगावत, ये लड़ाई, 30 नवंबर को, हमें जीतनी है, और हम जीतेंगे, शुक्रिया जैहिदे,